Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं पूजा सेतिया। आज हम फिर से एक नया क्वेश्चन लेकर आए हैं आपके लिए बोर्ड के एग्जाम की तैयारी। जब भी अभी हम क्या कर रहे हैं, सीरीज़ में एमसीक्यू लेकर आ रहे हैं, फिर हम जो कि वन वन मार्क के हैं, अभी फिर हम आगे टू टू मार्क्स के, थ्री थ्री मार्क्स कर भी लेकर आएंगे। अब मैं क्वेश्चन रीड करने जा रही हूँ जो कि रिटायरमेंट का है। आप स्क्रीन पर देखिए। Amay, Beena and Chandra are partners in a firm with capital balances of rupees 50,000, 70,000 and 80,000 respectively on 31st March 2022. Amay decide to retire from the firm on 31st March 2022. Amay ने डिसाइड किया है कि वो 31st मार्च को ही क्या हो जाएगा, फर्म से रिटायर हो जाएगा। With the help of information provided, calculate the amount to be paid to Amay on his retirement. आपको अमे जो रिटायर हो रहा है उसको वो अमाउंट बताना है आपको निकाल कर कि जितना आप फर्म उसको पे करेगी। There existed a general reserve पड़ा है 7500 in the balance sheet on that date. Goodwill of the firm valued 30,000. Gain on revaluation was rupees 24,000. देखो अब हमें जो इस क्वेश्चन में जो मैंने क्वेश्चन रीड किया है उस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपके जो क्वेश्चन में अमे जो पार्टनर था वो क्या हो रहा है, रिटायर हो रहा है। देखो चाहे रिटायरमेंट का चैप्टर हो या फिर डेथ का हो, जब कोई पार्टनर रिटायर होता है या फिर किसी पार्टनर की डेथ होती है तो सबसे पहले तो उसके ऊपर एक सर्कल लगा लिया करो, क्योंकि अभी हमें इस क्वेश्चन के अंदर रेशो नहीं दी हुई है। कभी कभी हमें रेशो दी होती है तो हम उससे हमें क्या पता चल जाता है कि उसका शेयर कितना है। अब हमें इस क्वेश्चन के अंदर सबसे पहली बात की रेशो नहीं दी है तीनों पार्टनर्स की, तो जब हमें कोई रेशो की इन्फॉर्मेशन नहीं होती है तो हम सबसे पहले क्या एज्यूम करते हैं कि इनकी रेशो क्या होगी, ओल्ड रेशो इक्वल होगी। तो सबसे पहला हमारा काम होता है, हम जब भी कोई क्वेश्चन करते हैं जिस भी चैप्टर का होता है, आप अकॉर्डिंग टू स्टेप्स किया करो। अब हमें इस क्वेश्चन के अंदर पूछा है कि हमें जो रिटायर हो रहा है उसको उसका बैलेंस बताना है कि आप जो फर्म है कितना पे कर रही है उसके रिटायरमेंट पर। देखो सबसे पहले स्टेप, स्टेप वन, मैं स्टेप्स में लिख रही हूँ तो उसके अकॉर्डिंग आपका आंसर निकाल के दिखाऊंगी। स्टेप वन में जो पार्टनर रिटायर हो रहा है उसका कैपिटल का बैलेंस लेंगे, बैलेंस ऑफ कैपिटल। सबसे पहला स्टेप क्या होता है, बैलेंस ऑफ कैपिटल। मैं स्टेप्स भी लिख रही हूँ, साथ में अमाउंट भी लिख रही हूँ। अमे का पार्टनर जो है उसकी कैपिटल कितनी है, 50,000। यहाँ पे लिख लेती हूँ, कैलकुलेशन भी करते जाएंगे, 50,000। स्टेप टू, स्टेप टू में क्या होता है, आपका अगर कोई भी बैलेंस शीट के अंदर एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स एंड रिजर्व्स होते हैं, जैसे workman compensation, profit and loss हो गया, आपका ये इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व हो गया, जनरल रिजर्व हो गया, एसेट साइड्स में आपके लॉसेज होते हैं, मतलब डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हो गया, एडवर्टीजमेंट सस्पेंस हो गया, आपका प्रॉफिट एंड लॉस का जो लॉस का बैलेंस होता है वो भी एसेट साइड्स में होता है। आपको स्टेप टू में उनका जो अगर पॉजिटिव है, प्रॉफिट्स हैं, तो उनको प्लस करना होता है। मैं यहाँ लिख देती हूँ एक्यूमुलेटेड, ताकि आपको कोई भी ऐसा मिलता जुलता क्वेश्चन है तो आपकी आपको स्टेप्स याद रहें। एक्यूमुलेटेड रिजर्व्स एंड लॉसेस।
Including existing goodwill also, including existing goodwill also. Goodwill का बैलेंस जो आपका बैलेंस शीट के अंदर होता है वो नेगेटिव बैलेंस होता है, और जो आपकी गुडविल वैल्यूड होती है, नहीं होती है, वो आपका क्या होता है, आपका पॉजिटिव बैलेंस होता है। स्टेप वन में बैलेंस ले लिया, स्टेप टू में आप एक्यूमुलेटेड रिजर्व एंड लॉसेस, इस क्वेश्चन के अंदर हमें क्या दिया हुआ है, जनरल रिजर्व दिया हुआ है। ये जो जनरल रिजर्व है ये इन तीनों पार्टनर्स का है, किनका है, इन तीनों पार्टनर्स का है, बट हमें सिर्फ किसका निकालना है, अमे का निकालना है। ओल्ड शेयर में हम डिवाइड करते हैं तो रेशो क्या है, इक्वल है, तो इसका इक्वल पोर्शन क्या होगा, सेवेंटी फाइव हंड्रेड को जब इक्वल डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, इसको थ्री से डिवाइड कर देंगे तो कितना आ जाएगा पर पार्टनर, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, पॉजिटिव होता है, तो इसको आप क्या कर दोगे, प्लस कर दोगे। ये हमारा क्या हो गया, स्टेप टू। स्टेप थ्री में, स्टेप थ्री में क्या होता है आपका रीवैल्यूएशन का गेन या फिर लॉस, गेन या फिर लॉस, अगर गेन है तो प्लस हो जाएगा, लॉस है तो माइनस हो जाएगा। अब हमें इसमें दिया हुआ था ये रहा गेन ऑन रीवैल्यूएशन, ये भी किसका है, इन तीनों पार्टनर्स का है, तो इसको भी आप क्या करोगे, इक्वल रेशियो है, थ्री में डिवाइड कर दोगे तो कितना आ जाएगा पर पार्टनर का शेयर, एट थाउजेंड। तो ये भी क्या होगा, गेन है तो प्लस हो जाएगा, अगर लॉस होता तो माइनस हो जाता। क्लियर हो गया। फोर्थ स्टेप क्या होता है आपका, गुडविल की एंट्री। स्टेप फोर, आपको गुडविल का शेयर देना है। जो पार्टनर रिटायर हो रहा है उसी पार्टनर का, ये जो गुडविल वैल्यूड होती है ये पॉजिटिव होती है, जो आपकी एग्जिस्टिंग गुडविल होगी बैलेंस शीट के अंदर जो दी होती है वो नेगेटिव होती है, वो माइनस होता है उसका शेयर। ठीक है, अब आपका ये क्या है गुडविल वैल्यूड, ये भी क्या हुई, तीनों की हुई, तो इसको वैसे हम गेनिंग रेशो में डिवाइड करते हैं, बट आपको सिर्फ उसी पार्टनर का बैलेंस बताना है तो सिर्फ उसी का ही शेयर आप टोटल में ऐड कर दो। आपको एमसीक्यू है तो आपको शॉर्ट ट्रिक फॉलो करनी होती है। स्टेप्स आप अपने माइंड में याद करना है आपको देख देख के कि क्या फर्स्ट में आना है, इससे आपका क्या होगा, आंसर एकदम एग्जैक्ट आएगा। इसको थ्री से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा, टेन थाउजेंड, इसको भी प्लस कर देंगे। अब इन सबको प्लस कर देंगे तो उसका जो टोटल आएगा कितना आ जाएगा, fifty plus sixty, seventy thousand five hundred. ये आपको उसको रिटायरमेंट के टाइम पेमेंट करनी है। तो इसका जो आंसर होगा, आपने क्वेश्चन मैंने रीड किया था, डी होगा।